परना चाहता हूं कि केस कंप्लेट केस और चलान केस का प्रसीजर क्या है क्योंकि हम बतार ताले बिल्म रोज इनकी कई हालात से कई चीजों से कंफरांट होते हैं जिन में फास्का फाल ही है कि एक तो मुकदमा दर्ज होता है पुलीस मुकदमा दर्ज करती है और उसमें कुछ मुलमान को बेगुना कर देती है तो अग्रीवड बाई दर पुलीस इन्वेस्टिकेशन कंप्लेनिट साइट से एक इस्तगासा दायर होता है और जब वो इस्तगासा दायर होता है तो उसका प्रफीजर क्या है ये कहीं cyrpc में दर्ज नहीं है जापते में कहीं दर्ज नहीं है इस पे जो पहली अथारिटी आए थी हम उसको पहले डिसकस करेंगे पिर उसके बाद दो लाग डिवेल्प हुआ है उस लाग को डिसकस करेंगे सबसे पहली अथारिटी है दूरिलाई वर्से स्केट केस पी एल ली 906 पे 708 इसमें उन्हें उन्हें इहीं उल्ड किया कि तुके सीर पीसी में लादा कोई प्रसीजर नहीं है इसका तरीकार क्या होगा इसका तरीकार यह होगा कि सबसे पहले जब तक केस में 204 की कारवाई तक दोनों कठे चलेंगे कि म complaint case है उसको चलाया जाएगा और तरीकार यह होगा कि complaint case में मुकमल जो evidence उसमें गवाहान है उनको record करने के बाद जो remaining witness रहे जाएगे वो उस इस तगासे मेंसे जो से 43 में पुलीस ने चलान में शामिल की हैं उनको बतौर court CW तलब करें और उनका बयान कलम बंद होगा यह सारे बयान कलम बंद होने के बाद फिर अदालत हैसला करेगी पहले complaint case में उसमें conviction होती है या equitable होती है वो evidence की बुनियाद पर होगी फाद तसे का argument अगर उसमें conviction हो जाती है तो फिर prosecution क्या करेगी फिर prosecution या तो with the permission of court अपना case विट्रा का लेगी या उसको as it is रहने देगी और उसको हुई फैसला चलता रहेगा conviction वाला और अगर एक्टूटल होती है तो फिर prosecution ये भी कर सकता है कि अगर उसका कोई case में evidence की सबस्कांस है material है तो फिर उसको भी चलाया जा सकता है ये एक सूरत पाहल है दोसरी सूरत पाहल ये है कि अगर दोनों side से मदरूब है एक version मुल्समान का है एक version मुदाई का है और इन दोनों version को कैसे मिलाखे चलाया जायेगा तो इसके तरीकार्ष करहिए है कि दोनों केसों का फैसला कट्था होगा एक केस की एविडनस मकमल होने के बाद दूसरे केस की एविडनस मकमल होगी दोनों की जब एविडनस मकमल हो जाएगी तो अदालत उनका फैसला कट्था करेगी इस पे जो बुनियादी अथार्टी पहले आई थी नूरिलाई केस के ब कि फर्द कर लें इस तगासा भी है कंप्लेंट भी है तो उसमें क्या करेंगे यह दो कंप्लेंट सा गई हैं तो उनमें क्या करेंगे तो उसमें यह डिसाइड किया गया है कि जिसमें नमबर अक्यूज ज्यादा होगा ज्यादा होगे ये नोरिलाइस वर्शेस्टेट केस उस सूरत में लागू है कि जब मुझमान भी सेम हो, स्टोरि भी सेम हो और उसमें सिंपल कुलीस ने बेगुना किया हूँ कुछ मुझमान को लेकिन ये और है जिसमें मुझमान के नंबर ओर हूँ पुछ एस थगासे में आप और एड़ करते हैं चलान केस में और आए तो इसमें पिर चलान केसी मकमल दोर पे पहले समाथ किया जा जाए अगर हो आगर दूर बशचर तको से कीरतव जादा निहाना तो फिर उसमें सबसे पहले समाथ होगी बीजेट काकूस ने ये मज़र्टी वियों के साथ पहला फैसला था और उन्हें इसे भी फर्किया था उनका ये था कि ये पहले जब परसन जो कि अदालत में अपनी स्टोरी या एविडेंस पेश करता है दोनों स्टोरी जो हैं वो कोड के सामने होनी चाही है और कोड सचाई देख के फैसला कखा कर दे लेकिन होड ये किया गया कि नहीं अगर कंप्लेंट केस का फैसला हो जाता है तो फिर प्रसिक्यूशन की धिमधारी है उसको एक्विटल के बावजूद वो चला सकते है इसमें फिर ये एक ही फैसला होगा जो होगे है ये बीज़ेट के काकूश साब ने उन्होंने उससे डिफर किया मैजरिटी व्यूशन यही है कि नूरिलाई वरसिस स्टेट केस्ना प्रिवेल करेगा और ये अताजिलानी केस में जो है इसमें भी यही है कि दो केसे जो हूँगे उनमें से पहले किस केस को लेंगे जिसमें नमबराफ़ क्यूश जादा है और दूसरे केस में जितने भी गवाण होंगे उन्हें बतौर सी डवली अदारत पांच सु चाली से किताब तलब करेगी और उनकी गवाई कलंबा दूने के बाद फिर फैसला फादल अदालत यही करेगी कि यह एक किसम के यूं समझें कि कोई ला नहीं है कि कंसालीडेट किया जाए लेकिन फ्यूगेरेल डेवली सिंबॉलिकली यह कंसालीडेटें होंगे लेकिन वे दोनों की कट्छी होगी और इसमें कोई बिर बाद में किसी भी केस को इसके साथ मिला के इसका अलाएदा फैसला नहीं किया जाएगा जो फस्ट वर्शन टेक किया गिया है वो सक्सीर होता है तो लेटर फिर उसके बाद उसका फैसला उसको मदे नदर रखके फिर इसके बाद ये केसला डिवेल्प हुआ है मन्जूर अकबर तुर्क वर्सिस स्टेट है ये 2008 MLD 728 है इसमें दोनों में तरीकार ये है कि अदालत जब सेशन कोर्ट में दो केसों का काउगरिजन्स ले लेती है और काउगरिजन्स जैसे आपको पता है कि सेशन कोर्ट डिरेक्ट नहीं ले सकती ये मजिस्टेट ही केस बहिते हैं फाजल सेशन जज काउगरिजन्स लेते हैं पहले मजिस्टेट काउग्रिजन्स लेते वाद इंक्वैरी करता है कि उसका ट्रायल है या नहीं है फिर सेशन कोट में बेई देते हैं सेशन जाज साब दोनों का काउग्रिजन्स ले लेते हैं दोनों में नकूला तक्सीम कर देते हैं दोनों में शाहते कलम बंद करते हैं औ और विफ्वर फ्रेमिंग आफचार्ग ट्रायल जज़ ये डिसाइड करेगा, स्पीकिन गार्णनर करेगा कि प्राइवेट कंप्लेंट, ये कंसालिडेट होनी है सरकारी मुकदमे के साथ, स्टेट केस के साथ, या private complaint और ये दोनों independent चलने हैं ये consolidation का procedure नहीं है लेकिन फादल अदालत नहीं है ये ये ओल्ड किया है कि ये अदालत decide कर लेगी अपने तोर पे कि दोनों को मिला के चलाना है ये एक को पहले चलाना है दूसरे को बाद में चलाना है इस केस को इन्होंने लिया दोगाराथ में और ये मैं समझता हूँ कि ये तीनों केस लाजो है ये आप लोगों को एक दफ़ाएं सबसे go through होना चाहिए और इसके बाद ये करेगा फार्मल चार्ज परेम करेगा एविडेंस रिकार्ड करेगा इसका पूरी एविडेंस आएगी और वो एविडेंस कम्पलीट होने के बाद उसके बाद का प्रफीजर क्या है कि जो चलान केस के विटनेस होगे वो समझ करेगा उन विटनेस को जो आर एडी कम्पलेंट केस में समझ नहीं होए और उनको मुका दिया जाएगा कि क्रॉस एक्जामिन करें और उसके बाद जो है वो अपने आर्गुमेंट सम अप करें और जज्मेंट जो है वो कंप्लेंट केस में अनाउस करेंगे और इन केस आफ कन्विक्शन इसका भी प्रोफीजर कुछ नूरिलाई से थोड़ा सा डेवियेट कर कि अधरवाई दिया गया है कि पहले प्रासीकूटर को अपर्चनूटी जी जाएगी कि वो पुलीस केस को कन्विक्शन होती है तो वो केस पुलीस केस विड़ा कर ले अगर प्रासीकूशन विड़ा करता है तो मैटर एंड हो जाता है अगर विड़ा नहीं करता है अधरव मुख्तसर करेंगे ये पियली 2016 सुप्रीम कोट है ये आसिफ सहीद खोसा साब ने किसमें ये राइवल पार्टीज के केसिज को इस डिसकस किया है ट्रायल आफ साच केसिज पुर्फीजर डिफरेंट वर्शन हम सेम इंसिडेंट जो है एक वर्शन मुद्धई का है एक वर्शन मुद्दमान का है ये दोनों वर्शन उनों डिसकस करते हुए और इसमें मैं आप से शेयर करूँगा कि ये हामे साब और सरगाना साब भी इस पे थोड़ा सा डिसकस करेंगे चुकि ये प्रैक्टिकली हम से ज्यादा सीनियर भी है और ये समयते भी है इसमें पहला जो हिस्सा है वो उसमें यही है कि P.L.D. 1971 सुप्रीम कोर्ट केस था मुद्ध सादिक वर्शन स्टेट क्रास केसेज में उसको बनियात बनाके उसके साथ 2000 S.C.M.R. 641 है P.L.D. 1981 सुप्रीम कोर्ट 552 है P.L.D. 1986 सुप्रीम कोर्ट 37 है ये एक हिस्सा है जिनमें एक वर्शन को डिसकस किया गिया है और दूसरा ये है कि जब कंप्लेंट केट फस्ट लिया जाता है और बाद में चलान केस लिया जाता है जिसमें नूरिलाई वर्शन स्टेट केस है इसके साथ जो है P.L.D. 1986 के साथ P.L.D. 1989 सुप्रीम कोर्ट पे फिप्टी फिरी ये जुलफकार अली भुटू वर्शन स्टेट केस था इसके साथ सेद महमन हुसैन शाह वर्शन अब्दलमीद ये 1981 सीमार 361 है और फिर इसी तरह आगे P.L.D. 1986 पे 737 है और अजीज वर्शन वर्शन स्टेट 1987 लाहर 245 है और इसमें सेशन जाजने दोनों केसों को कंसॉलिडेट करके फैसला कर दिया था और ये आपको सुप्रीम कोर्ट गया तो उन्होंने मेरिक को डिसकस नहीं किया उन्हेंने का नहीं प्रोसीजर में ये इन लिगालेटी नहीं है अगर कोई जाजन को कंसॉलिडेट भी कर देता है तो कंसॉलिडेशन कोई ये लिगालेटी नहीं है दोनों को डिसकस करके अगर किसी का राइट पर यूडेस नहीं हुआ तो फिर उन्होंने का कि ये तरीक कार भी द्रोस्त है तो अब ये तीन चार सूरते हैं एक चलान केस के साथ कंप्लेंट केस है एक क्रॉस केस है एक इंसिडेंट मुजबान का है एक मुदई का है एक दो कंप्लेंट सा जाती है larger कौम सी है, छोटी कौम सी है, कम कौम सी है हाँ, अलबता same set of accusations, same evidence हो और फिर उसमें एक ही complaint चलनी चाहिए